इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा bollywood के एक काले सच के बारे में। इस वीडियो में होगा Casting Couch के बारे में बड़ा खुलासा। sujata mehta नाम की एक पुरानी एक्ट्रेस ने ये खुलासा किया है। इस खुलासे के बारे में आगे बताएंगे, लेकिन पहले जानते हैं sujata mehta की कहानी। sujata mehta है कौन? तो sujata mehta एक गुजराती एक्ट्रेस है। गुजरात में थिएटर करते हुए सुजाता काफी खुश थीं। थिएटर में सुजाता बढ़िया काम कर रही थीं। चित्कार नाम का उनका एक प्ले बहुत बड़ा हिट हुआ था। सूरज बड़जात्या के पिता ने सुजाता का चित्कार प्ले देखा। उसके दो साल बाद सूरज बड़जात्या के पिता ने सुजाता को फिल्म ऑफर की। फिल्म थी प्रतिघात। उन्नीस सौ सतासी में रिलीज हुई इस फिल्म में सुजाता लीड रोल में थीं। nana patekar मेल लीड थे। एन चंद्रा फिल्म के डायरेक्टर थे। प्रतिघात में सुजाता की एक्टिंग की बहुत तारीफ हुई थी। प्रतिघात में सुजाता ने एक ऐसा सीन दिया था जिसमें गुंडे उनके कपड़े फाड़ देते हैं। उस दौर में डेब्यू फिल्म में इस तरह का सीन करना उनकी हिम्मत को दिखाता है। इसके बाद सुजाता की दूसरी फिल्म थी डायरेक्टर जेपी दत्ता के साथ। फिल्म का नाम था यतीम। इस फिल्म में सुजाता ने नेगेटिव किरदार निभाया था। सुजाता sunny deol की सौतेली मां बनी थी जो sunny deol को सिड्यूस करती है, लेकिन sunny deol के मना करने के बाद उसे रेप की कोशिश के आरोप में फंसा देती है। इस फिल्म के लिए भी सुजाता की जमकर तारीफ हुई। महेश भट्ट की गुनाह नाम की फिल्म भी सुजाता के करियर की बड़ी फिल्मों में से एक थी। इस फिल्म में सुजाता ने जबरदस्त परफॉर्मेंस दी थी। यही कारण था कि इस फिल्म के लिए सुजाता को बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस के फिल्म फेयर अवार्ड के लिए नॉमिनेट किया गया था। सुजाता ने mithun chakravarti के साथ भी कई फिल्में की। jitendra और राज बब्बर के साथ भी काम किया। rishi kapur के साथ फिल्म साइन की शूट हुई, लेकिन रिलीज नहीं हो पाई। सुजाता ने कभी खुद को टाइपकास्ट नहीं होने दिया। इस एक्ट्रेस में madhuri dixit या Sridevi जैसा स्टारडम हासिल करने की कुव्वत थी, लेकिन फिर Casting Couch का काला साया सुजाता के करियर पर पड़ता है। सिद्धार्थ कन्नन को दिए इंटरव्यू में सुजाता ने Casting Couch के बारे में खुलकर बात की। सुजाता ने बताया कि एक शख्स ने उन्हें सीधे-सीधे कहा था, I want to take you in my wings and you decide what you want to do. लेकिन सुजाता ने उसी लहजे में इस ऑफर को ठुकराते हुए कहा था, no, keep your wings with you, fly where you want to. Sujata बताती हैं कि काम के बदले साथ में सोने का ऑफर देने वालों में डायरेक्टर, प्रोड्यूसर, एक्टर के साथ साथ फिल्म के फाइनेंसर तक शामिल थे। अपने जाल में फंसाने के लिए ये लोग सुजाता को दूसरी हीरोइंस का एग्जाम्पल भी देते थे। सुजाता कहती हैं कि इन एग्जाम्पल्स में नामचीन एक्ट्रेसेस का नाम शामिल था। वो लोग कहते थे कि इस हीरोइन ने ये किया तो देखो आज वो कहाँ है, उस हीरोइन ने ये किया था तो देखो वो कहाँ पहुंच गई है। लेकिन सुजाता ने अपनी क्राफ्ट पर फोकस किया, खुद को इन सब चीजों से दूर रखा नतीजतन फिल्म उनसे दूर होने लगी। साइन करने के बाद उन्हें फिल्मों से निकाला जाने लगा। फिल्म का ऑफर आता था, लेकिन फिर बात आगे नहीं बढ़ पाती थी। धीरे धीरे सुजाता निराश होने लगी। उन्होंने फिल्मों से दूरी बनाने का मन बना लिया। वो थिएटर की अपनी दुनिया में लौट गईं। इस तरह एक टैलेंटेड और बेहतरीन एक्टर को बॉलीवुड ने, हम जैसे दर्शकों ने खो दिया। अब सुजाता एक बार फिर बॉलीवुड में काम की तलाश में है। इसके लिए वो अक्षय कुमार से मिली हैं, आमिर से मिलने का प्लान बना रही हैं, सीरियल्स में भी काम करने को तैयार हैं और खुद को ओटीटी के लिए भी तैयार बता रही हैं। देखते हैं, जैसे कई पुरानी हीरोइंस का कमबैक हुआ है, वैसे ही सुजाता का कमबैक हो पाता है या नहीं। लेकिन Casting Couch जैसी घिनौनी चीज की वजह से एक टैलेंटेड एक्टर का हताश होकर अपना करियर छोड़ देना दुखी करने वाला है।